तीन सो नवासी सालों में पहली बार साफ की गई शाह जहां और मुम्ताज की कबर अमेरिका के राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प आज दुनिया के साथ अजूबे में शुमार ताज महल का दीदार करेंगे ताज पर किसी भी प्रकार का दाग न देखें इसलिए मटपैक ट्रीट मेंट के जरिय ताज को चमकाया गया है यही नहीं तीन सो नवासी सालों में पहली बार साह जहां और मुम्ताज की कबर को भी विशेशूप से मुलतानी मिट्टी से साफ किया गया है बता दें कि ताज महल बनने के बाद यह पहला मौका है जब भारतिये पुरातत्र सर्विक्षन एसाई ने कबरों पर मुलतानी मिट्टी लगा कर मटपैक ट्रीट मेंट से सफाई करवाई है 329 साल में ऐसा पहली बार साफ की गई कबर अमेरिकी राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प आज दो दिवसिये डौरे पर भारत पहुंच चुके हैं उनके साथ पतनी मेलानिया, बेटी इवांका और दामा जैरेड कोशनर भी मौजूद हैं शाम को वे परिवार के साथ आगरा पहुच कर ताज महल का दीदार करेंगे ट्रम्प के आने से पहले शाह जहां और मुम्ताज के कबर के रेप्लिका प्रतिरूप की मड़ पैक तेरेपी की गई है दोनों के कबर में दफन होने के बाद 389 साल में ऐसा पहली बार हो रहा है मुम्ताज को 1631 और शाह जहां को 1666 में ताज महल के अंदर दफनाया गया था कबर के प्रतिरूप को साफ सुथरा दिखाने के लिए कले पैक मड़ तेरेपी की गई है शाही जोड़े की असली कबर उनकी संग मनवर की प्रतिकृती के मुकाबले ज्यादा सादगी से बनाई गई थी तेह खाने के अंदर यह एक चीमबर में मौझूद है शाह जहा और मुम्ताज की असली कबर साल में केवल तीन बार आम लोगों की देखने के लिए खोली जाती है शाह जहा के सालाना उर्स में जो लोग आते हैं वही लोग इसे देख पाते हैं वाई सीडिया उतरने के बाद काफी संकराई में ये कबर स्थित है अब तक किसी भी विदेशी मेहमान या राष्टराध्यक्ष ने इसे देखने की इच्छा राहिर नहीं की है गोल्फ कार्ट से ताज महल जाएंगे ट्रम्प ट्रम्प ताज महल के यलो जॉन में दबीस्ट कार्ट से नहीं जा सकेंगे यहां 500 मीटर के छेतर में उनको बैटरी से संचालित होने वाली गोल्फ कार्ट से ले जाय जाएगा एसपी सिटी के मताबिक अमेरिकी राष्टपती के आगमन को देखते हुए 25 गोल्फ कार्ट तयार की गई है गोल्फ कार्ट के चालकों को अमेरिकी टीम ने भी जाज की है उन्हें समझाया गया है कि ट्रम्प और उनके सुरक्षा कर्मियों को ले जाने के दोरान किन-किन बातों का ध्यान रखना है पूरे रूट को 16,000 गमले लगा कर सजाया गया है